रैंप के ऊपर से चढ़ने के बाद हमारी कार आएगी पार्ले जी। ओहो, देख रहे हो गाइस कितना ज्यादा खतरनाक सा ट्रैक है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रायान। आज की वीडियो में एक नई पिकअप ट्रक मैंने खरीदी है, आज उसके लिए ट्रैक बनाने वाला हूं। साथ में गाइस ट्रैक इतना ज्यादा अलग होगा कि आप देखने के बाद शॉक होने वाले हो, क्योंकि ट्रैक के लिए देखो मैंने बहुत सारे फूड आइटम्स को परचेस कर लिया है अमेज़न से। ये बॉक्स के अंदर भी बहुत सारे फूड आइटम्स है और ये बॉक्स के अंदर भी बहुत सारे फूड आइटम्स है। के साथ आज हम लोग बनाएंगे ट्रैक, देखते हैं क्या हमारी कार ट्रैक के ऊपर चल पाएगी या फिर नहीं। यहाँ पे बहुत सारी कार्स है, तो इसको मैंने कल ही खरीदा है। ये 2024 का एक नया पिकअप ट्रक है, इसको मैंने सिर्फ 2000 रुपीज में खरीदा है। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहां से अगर आप चाहे तो इसे खरीद सकती हो। तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं थोड़ी देर में। तो आज इसके साथ ट्रैक के ऊपर चलाने के लिए क्या क्या चीजें मैं लेके आया हूं वो पहले दिखा देता हूं। ये अपनी मॉडिफाइड टोयोटा फॉर्च्यूनर, दिखने में भाई पूरी की पूरी फॉर्च्यूनर जैसी ये दिखती है। आज इसका कलर भी चेंज करेंगे गाइस। इसकी सबसे खास चीज है इसके टायर्स यूनिवर्सल मैग्नम टायर्स लगा दिए हैं, तब से ये कार बहुत अच्छे तरीके से चलती है ऑफ रोड में। साथ में मेरे पास ये 4x4 वाली कार है और भी कार है जैसे कि आप देख सकते हो ट्रैक के ऊपर चलाने के लिए। देखते हैं कौन सी कार जीतती है। उससे पहले ये दोनों बॉक्सेस के अंदर क्या क्या चीजें मैं खरीद के लाया हूं ये एक बार दिखा देता हूं। तो फटाफट से बॉक्स को ओपन करते हैं। गाइस आपने अभी तक इस वीडियो पे लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक करो। ये बॉक्स के अंदर हम लोगों को मिलेंगे बहुत सारे टेस्टी बिस्किट्स। देखो गाइस बॉक्स पूरा बिस्किट से भरा हुआ है, तो इसको थोड़ी देर में मैं निकालने वाला हूं। उससे पहले ये बॉक्स के अंदर क्या है एक बार दिखा देता हूं। जो ट्रैक मैं बनाने वाला हूं ना, ये इतना मजेदार होगा कि भाई आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है वीडियो देखने में। तो इधर भी देखो बहुत सारे फूड आइटम्स है, ये है और ये देख लो बहुत सारे कैंस भी है मेरे पास। तो इन सभी को फिलहाल निकालते हैं बॉक्स के अंदर से बाहर, फिर गाइस इनका ट्रैक बनाते हैं हम लोग आज। तो आज का ट्रैक चलाने में और बनाने में और खाने में बहुत ज्यादा मजेदार होगा। ये देख लो भाई सारे फूड आइटम्स को मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। ओ तेरी भाई, मैं जितनी भी चीजें खरीद के लाता हूँ उनको बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करता हूँ। मेरे पास जो भी आरसी कार्स होते हैं जो कि मैं यूज नहीं करता हूँ उनको भी मैं ज्यादातर गरीबों में या फिर स्कूल के बच्चों में बांट देता हूँ। पूरा टेबल हमारा फुल हो चुका है फूड आइटम से। ये चीजों को यूज करके रैंप बनाने से पहले एक काम करते हैं। ये हमारा जो नया वाला पिकअप ट्रक है इसको मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ। यहाँ से मैं बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ। बॉक्स ओपन यहाँ से हो चुका है। मेरे पास ये जो पिकअप ट्रक है कम्प्लीटली व्हाइट कलर में, इसके साथ थोड़े बहुत एक्सेसरीज मिल जाते हैं, थोड़े बहुत स्टिकर्स वगैरह भी मिल जाते हैं। यहाँ से निकाल लेते हैं पिकअप ट्रक को। अरे वाह यार, ये तो पिकअप ट्रक बिल्कुल टाटा के पिकअप ट्रक जैसा ही दिखाई दे रहा है। सामने से बिल्कुल वैसा ही लुक है। टाटा का जो योद्धा ट्रक होता है वैसे ही इसका लुक दिया गया है। सामने काफी बड़ा सा बम्पर है, साइड मिरर्स भी आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। ऊपर की तरफ यहाँ पे देख सकते हो रूफ वाली लाइट भी दी गई है। इस तरफ नीचे एक एक्स्ट्रा टायर भी दिया गया है और इसकी बैटरी भी इसी के नीचे दी गई है। इसको टर्न करेंगे तो यहाँ पे आप इसकी बैटरी भी देख सकते हो, काफी बड़ी और काफी हेवी क्वालिटी की बैटरी इसके साथ हम लोगों को मिलती है। ओके, हमारी मॉडिफाइड फॉर्च्यूनर के ऊपर मैंने मास्किंग टेप को लगा दिया है। इस तरफ आप देख सकते हो, इस तरफ और पीछे की तरफ भी। एक काम करते हैं, इसका ये जो नीचे का चैसिस है इसको अलग कर लेते हैं, फिर इसके ऊपर पेंटिंग करते हैं। अब मैं इसके ऊपर ये ऑरेंज रेड कलर अप्लाई करने वाला हूँ। मैंने तो आज तक बिल्कुल भी रियल में भी फॉर्च्यूनर को रेड कलर में नहीं देखा है। ये फॉर्च्यूनर किस तरीके की दिखाई देती है अब पता चलेगा गाइस। पहला कोट डाल रहा हूं इसके ऊपर। वाओ भाई, क्या ही तगड़ी लग रही है यार हमारी फॉर्च्यूनर, आप देख सकते हो, मजा आ गया यार, एकदम रेड कलर में चेंज हो चुकी है फॉर्च्यूनर। एक और कोट इसके ऊपर अभी मैं करने वाला हूँ, ये होगा इसका शाइनिंग वाला कोट। ये लो, थोड़ा दूर से ही मैं इसके ऊपर अभी स्प्रे कर रहा हूँ। इसका कलर कंप्लीटली अब सूख चुका है। अब इसके ऊपर जो मास्किंग टेप मैंने लगाया था ना, मैं हटाने वाला हूँ। पहले ये विंडो वाला मास्किंग टेप मैं हटा देता हूँ। ये लो गाइस, मैंने इसको भी हटा दिया है। वाह जी वाह भाई साहब, मास्किंग टेप को हटाने के बाद कार कितनी ज्यादा कूल लग रही है यार। रेड कलर में तो ये एकदम बवाल चीज लग रही है मेरे को। सामने काफी बड़ा बम्पर है, इसकी रिमोट में भी बहुत सारी लाइट्स दी गई है। देखो अभी मैं इसको बंद करूंगा तो सारी लाइट्स ऑफ हो जाएंगी, इस तरीके से चमकने लगता है। इसी के अंदर भी मैंने आज तक इतना कूल रिमोट नहीं देखा है। तो गाइस सभी कार्स को मैंने यहाँ पे रख दिया है और हमारा मजेदार वाला ट्रैक कंप्लीटली रेडी भी हो चुका है। ट्रैक यहाँ से शुरू होता है। देखो शुरुआत में ही आपको डायरी मिल्क चॉकलेट के इस तरीके के रैंप्स देखने को मिल जाएंगे। इसके ऊपर से चढ़ाई करने के बाद हमारी कार आएगी ओरियो वाले स्पीड ब्रेकर्स के ऊपर, फिर आएगी हमारी कार मिल्क बिकीज के बिस्किट वाले रैंप के ऊपर, फिर इसका ब्रिज भी मैंने रेडी कर दिया है। कार को यहाँ से जंप लगा के ये लेस के पैकेट के ऊपर आना पड़ेगा। फिर देखो गाइस यहाँ पे हमारे वैफल्स है, वैफल्स के ऊपर से कार आएगी। यहाँ पे एक बड़ा सा रैंप मैंने बना दिया है और यहाँ पे 40 डिग्री की क्लाइंबिंग भी मैंने बना दी है। इसके ऊपर किट कैट चॉकलेट्स मैंने चिपका दिए हैं, ये एक स्पीड ब्रेकर्स की जैसा यहाँ पे काम करेंगे। फिर डायरी मिल्क चॉकलेट के मैंने दो रैंप्स बना दिए हैं। रैंप के ऊपर से चढ़ने के बाद हमारी कार आएगी पार्ले जी बिस्किट्स के ऊपर, फिर आएगी ये वाले ट्रैक के ऊपर। देख रहे हो गाइस कितना ज्यादा खतरनाक सा ट्रैक है और इसकी जो सरफेस है बहुत ज्यादा स्मूथ है यार। कार का टायर जरा भी स्लिप होगा ना तो कार सीधा धड़ाम से नीचे गिर जाएगी। कार अगर यहां से निकल जाती है तो वो आएगी हाइड एंड सीक के ऊपर, फिर आएगी हमारे मैगी नूडल्स के ऊपर। मैगी नूडल्स के ऊपर आने के बाद यहां से एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक रास्ता स्टार्ट होता है। देखो गाइस इतनी सी थिकनेस है भाई, इस तरफ भी और इस तरफ भी। आपके नीचे देखो यार, एक बहुत बड़ा एक्वेरियम मैंने लगा दिया है और इसके अंदर फिशेस भी मैंने हटा दिए हैं। अगर कार यहाँ से जरा भी स्लिप होगी ना, सीधा ये एक्वेरियम के अंदर धड़ाम से गिरेगी। ये खत्म होने के बाद कार हमारी आएगी यिप्पी नूडल्स के ऊपर। यहाँ से कार को जंप लगा के इस तरफ आना पड़ेगा। फिर यहाँ पे देखो लेस वाले मैंने स्पीड ब्रेकर्स बना दिए हैं। फिर कार को इस तरफ से जंप मार के इधर आना पड़ेगा कुरकुरे वाले रैंप के ऊपर। भाई ये देखो कितना खतरनाक वाला स्लोप मैंने बना दिया है। कार फिर किटकैट वाले रैंप के ऊपर से, पार्ले जी बिस्किट्स के ऊपर से जाना पड़ेगा। ये खतरनाक से रास्ते के ऊपर देख रहे हो यहाँ पे इस तरीके के स्पाइक बने हुए हैं। फिर कार आएगी हमारी यहाँ पे, पर यहाँ पे जरा भी बैलेंस खराब होने पर ये किंडर जॉय नीचे भी गिर सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने कैडबरी एक्लेयर्स के बड़े बड़े स्पीड ब्रेकर्स बना दिए हैं। अब यहाँ से बहुत ही खतरनाक वाला रास्ता शुरू होगा गाइस। ये रैंप के ऊपर से चढ़ाई करने के बाद हमारी कार को आना पड़ेगा यहाँ पे। देखो इस तरफ स्प्राइट है, इस तरफ थम्स अप है। इसके ऊपर से कार को चढ़ाई करने के बाद ये वाले लेस के ऊपर आना पड़ेगा। फिर हमारी कार यहाँ से मारी गोल्ड के ऊपर आएगी। फिर गाइज ये इसका फाइनल डेस्टिनेशन होगा। जो भी कार यहाँ तक आएगी
वो बनेगी आज की चैंपियन और उसको मैं देने वाला हूं ये गोल्डन कॉइन्स वाले चॉकलेट। देखते हैं गाइस आज कौन जीतता है।
दोस्तों सबसे पहले हमारे पिकअप ट्रक को मैं चलाने वाला हूं। मेरे को तो पूरा भरोसा है इसके ऊपर, ये आज हमारे ट्रैक के ऊपर से आराम से निकलेगा। डायरी मिल्क वाले रैंप के ऊपर से तो ये निकल चुकी है। अरे भाई ये क्या पंगा है यार, देखो यहाँ पर आकर ये फंस गई थी, तो इसको मैंने थोड़ा सा रिवर्स ले लिया है। अभी देखते हैं गाइस क्या ये यहाँ से निकल पाएगी या फिर नहीं। ओ तेरी भाई, इसका सरफेस बहुत ज़्यादा स्मूथ है यार। देखो इस वजह से इसके टायर्स को यहाँ पे बिल्कुल भी ग्रिप नहीं मिल पा रही है। काम करते हैं थोड़ा सा स्पीड इसको यहाँ से निकालने के लिए ट्राई करते हैं। ये लो, ओ यहाँ पर आकर ये फंस गया था। तो देखते हैं गाइस इधर से कैसे निकल पाता है। देखो इसको बार बार एक दिक्कत हो रही है, सामने से इसकी ग्राउंड क्लियरेंस बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि इसके लीफ स्प्रिंग्स बहुत ज़्यादा नीचे की तरफ दिए गए हैं। एक और बार ट्राई करते हैं। अब इसको थोड़ा सा झटके से निकालने के लिए ट्राई करते हैं। ओ तेरी भाई, ये रैंप के ऊपर से बाहर आ चुकी है और ये आउट हो चुकी है गाइस। मेरे को लगा था कि भाई ये काफी आराम से रैंप के ऊपर से निकल जाएगी, पर मेरे पैसे बर्बाद हो चुके हैं।
ये कार कंप्लीटली फेल है यार।
तो अब मैं हमारी रेड जिमनी को चलाने वाला हूँ गाइस। चलो स्टार्ट करते हैं। ये देखो भाई काफी स्मूथली यहाँ पे तो ये चढ़ाई कर चुकी है। देखते हैं इसके आगे किस तरीके से चढ़ पाती है। ये देखो गाइस, नहीं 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 नहीं, नीचे गिर रही है यार ये तो। थोड़ा सा मैं इसको रिवर्स करने वाला हूँ अभी। ओ my God, मेरे को लगा था कि भाई जिमनी आधा रास्ता तो भी पार कर लेगी, पर शुरुआत में ही ये गिर चुकी है। आप सोचो गाइस आज का जो रैंप है कितना ज्यादा खतरनाक, कितना ज्यादा मजेदार है। अभी तक दो कार्स यहाँ पर आकर फेल हो चुकी है। अब मैं चलाने वाला हूँ रैंप के ऊपर Toyota LC80 off road car को। ये मेरी सबसे ज्यादा फेवरेट RC car है। ओ my God, इसकी स्मूथनेस देखो यार कितनी ज्यादा बढ़िया है। देखते हैं यहाँ से चढ़ पाएगी या फिर नहीं, क्योंकि अभी तक बहुत सारी कार्स यहाँ पर आकर फेल हो गई थी। ओ भाई क्या ही स्मूथली चल रही है यार ये तो,
बहुत मजा आ रहा है गाइस इसको चलाने में।
वापस से डायरी मिल्क वाला रैंप आ चुका है। ये बहुत ज़्यादा खतरनाक चीज़ है यार। देखते हैं यहाँ पे इसको बैलेंस बनाकर चलाना पड़ेगा वरना ये नीचे पलट के गिर सकती है। ओ my God, यहाँ तक तो ये पहुँच चुकी है। अब इसको चलाते हैं ये पतले से रैंप के ऊपर। ओहो, यहाँ पे इसको बहुत सही तरीके से बैलेंस बनाकर चढ़ाई करनी पड़ेगी वरना ये सीधा पानी के अंदर गिर सकती है और खराब भी हो सकती है दोस्तों। वो बैलेंसिंग देखो इसकी कितनी ज्यादा खतरनाक है यार, मेरे को तो यकीन नहीं हो रहा भाई ये यहाँ पे इतनी स्मूथली चढ़ रही है। ओ my God, क्या ही खतरनाक सी बैलेंसिंग है यार। मेरे को नहीं लगा था कि ये इतनी दूर तक भी आ पाएगी क्योंकि इसका वजन बहुत ज़्यादा है दोस्तों। अब इसको थोड़ा सा मैं सही कर लेता हूँ। अब देखते हैं गाइस क्या ये इस वाले स्पीड ब्रेकर के ऊपर से निकल पाएगी या फिर नहीं। वो हो, यहाँ से भी ये निकल चुकी है। अब इसको फिसल के नीचे आना पड़ेगा। अब ये स्पीड ब्रेकर है इसके पास कुरकुरे वाला। ओके, यहाँ पे तो ये चढ़ाई कर चुकी है। अरे यार ये क्या है, थोड़ा सा भी मैं इसको पीछे ले लेता हूँ। ओके, पीछे आ चुकी है। थोड़ा सा इसको स्पीड में निकालना पड़ेगा वरना ये अटक जाएगी। ओ नो गाइस, इतनी ऊपर से ये इस तरीके से रोल खाती हुई यहाँ पे आके गिरी यार। ये भी हमारे रैंप के ऊपर से फेल हो चुकी है दोस्तों। दोस्तों अब तक ऑलमोस्ट आधी कार्स फेल हो चुकी है यहाँ पे। अब बारी है हमारी jungle safari off road RC car की।
ये एक 4x4 RC car है, काफी स्मूथली चल रही है। ओके गाइस, यहाँ से मैं भी इसको थोड़ा सा धीरे धीरे आगे बढ़ाने वाला हूँ।
भाई ये इधर तक तो आसानी से पहुंच चुकी है। देखते हैं इसके आगे इसकी परफॉर्मेंस किस तरीके की होती है। यहाँ पे इसको थोड़ी सी दिक्कत हो रही है क्योंकि इसको प्रॉपर तरीके से ग्रिप नहीं मिल पा रही थी। देखो अभी मैं इसको रैंप के ऊपर चलाने वाला हूँ, देखते हैं यार ये कितनी अच्छी।
ओ भाई गड़बड़ हो गई यार, सीधा एक्वेरियम के अंदर गिर चुकी है। ये अभी काम भी नहीं कर रही है गाइस। एक बार मैं इसको निकाल लेता हूँ, अब चेक करते हैं ये चल रही है या फिर खराब हो चुकी है। ओके ठीक ठाक है, बिल्कुल भी कुछ भी दिक्कत नहीं है। फटाफट से इसकी बैटरी निकालनी पड़ेगी वरना ये फट भी सकती है। अब यहाँ पे सिर्फ दो कार्स बची है, एक तो फॉर्च्यूनर है, दूसरी K5 blazer है।
चलो इसको चलाते हैं। ओ my God, नहीं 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 नहीं, नीचे गिर रहे। वो
इसके अंदर फुल्ली प्रोपोर्शनल स्टीयरिंग नहीं दी गई है, इस वजह से जब मैं इसको थोड़ा भी टर्न कर रहा हूं ना, ये बहुत ज्यादा टर्न हो रही है, इस वजह से ये भी बाहर हो चुकी है ट्रैक के।
तो गाइस अभी हम लोग K5 blazer को चलाने वाले हैं। देखते हैं अब ये इकलौती कार बची है, ये रैंप के ऊपर से निकल पाएगी या फिर नहीं, वरना मेरे को यही ट्रैक का पार्ट 2 वाला वीडियो बनाना पड़ेगा दूसरी कार से लेकर। तो भाई इसका सस्पेंशन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, यहाँ पे ये काफ़ी आराम से चढ़ाई कर चुकी है। देखते हैं गाइस इसके आगे इसका रास्ता काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों भरा होने वाला है। अब वापस से डायरी मिल्क रैंप के ऊपर मैंने इसको चढ़ा दिया है। अब ये रास्ते पे से ये आ रही है। ओहो, काफ़ी स्मूथली यहाँ तक ये पहुँच चुकी है दोस्तों। अब इसको ये बहुत ही संकरे से रैंप के ऊपर से निकलना पड़ेगा। ओ my God, यहाँ पे जरा भी गड़बड़ होगी ना यार, सीधा ये पानी के अंदर नीचे भी गिर सकती है। वाह, देखो गाइस कितनी आराम से ये ऊपर चढ़ाई कर चुकी है। ओके, अब इसको यहाँ से मैं टर्न करा लेता हूँ। वेट थोड़ा सा कम होने के कारण ये काफ़ी स्मूथली चल रही है। अब इसके सामने लेस वाला स्पीड ब्रेकर आ चुका है, इसके भी ऊपर से भाई इसने कमाल करके रख दिया है। अब इधर से इसको नीचे क्लाइंब करके जाना पड़ेगा। वो इसका डिफरेंशियल लॉक्स मेरे को ऑन करना पड़ेगा, वरना ये फिसल के नीचे भी आ सकती है। यहाँ तक अपनी टोयोटा LC80 आके हार मान चुकी थी भाई। देखते हैं ये कितने अच्छे तरीके से नीचे जा पाएगी। ओ my God, देखो इतने खतरनाक से स्पाइक्स के ऊपर से भी ये निकल चुकी है।
इसको चलाने में बहुत ज्यादा मजा आ रहा है यार मेरे को तो।
अब इसके सामने एक छोटा सा रैंप आ चुका है भाई, यहाँ पे तो ये पूरी तरीके से हिल रही थी। अब ये स्प्राइट और पेप्सी के कैंस के ऊपर से चढ़ाई कर रही है। देखते हैं गाइस यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस किस तरीके होती है। ऑलमोस्ट इसने 80% रास्ता पार कर लिया है, अब थोड़ा सा ही रास्ता बचा है गाइस। ओ my God, ये गाइस यहाँ तक पहुंच चुकी है और ये है हमारी आज की विनर, और इसको मिलेंगे आज गोल्ड कॉइन्स वाले चॉकलेट।
मैंने जितना सोचा था ये कार उससे 100 गुना ज्यादा अच्छी चल रही थी ये रैंप के ऊपर। मेरे को तो लगा था कि टोयोटा कार जीतेगी, पर ये कार ने भाई आज गजब करके रख दिया। आपको पता होगा ये कार ने आज तक बहुत सारे रैंप्स के ऊपर से जीत हासिल की है। आज की विनर है क्लियरली हमारी शेवरले K10। आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ आपको इतनी ढेर सारी कार्स में से कौन सी कार सबसे ज्यादा अच्छी लगी। चलो भी मैं दूंगा शाउट आउट। पहला नाम है मोहित, युवराज, निशांत, नवीन, हर्ष, प्रज्ञान, मोनू, अलियान, सरफराज, ब्रजेश। Thank you दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजिए लाइक, नीचे कर दीजिए कमेंट। बाय दोस्तों।